नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं RAHUL KAUSHIK R.K. पे सभी का। दोस्तों, Mamla kuch bhi ho, chahe koi bhi occassion हो, maar hamesha Petrol aur Diesel Priice ko hi lagti hai. Aisa hi kuch firse dekhne ko mila hai Union Budget 2021 me, jo 1st feb ko nirmala sitharaman ji ने पेश किया था और उसके बाद में अपनी पीठ भी थपथपा दी। और इस सब के बीच में फार्मर बिल्स के ऊपर कहे गए इंडियन फार्मर प्रोटेस्ट में फार्मर एंड Farmer's cess भी लगा दिया गया Petrol और Diesel पर, जिससे Petrol के प्राइस दो रुपये सत्तर पैसे और Diesel के प्राइस चार रुपये तक बढ़ गए। अब आप समझ सकते हैं कि हमारा दिमाग में क्या चल रहा होगा। फ्यूल प्राइसेस बढ़े यानी सब्जी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ा, यानी ओवरऑल प्राइसेस फिर से बढ़ने वाला है, चाहे वो फूड आइटम्स हो या एसेंशियल सर्विसेज हो। budget 2021 में और ऐसा क्या-क्या बूम है जो पब्लिक पे फोड़ा गया है, उसके ऊपर भी आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और RAHUL KAUSHIK R.K. को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। उससे पहले एक जरूरी सूचना, अगर आपका डीमैट अकाउंट अभी तक नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके एंजल ब्रोकिंग, जो देश की number one full service broking है, वहां पर जाके आप अपना डीमैट अकाउंट खुला सकते हैं, जो कि बिल्कुल मुफ्त है, जहां पर डिलीवरी चार्जेस जीरो रुपीज़ है, मेंटेनेंस फ्री है। तो दोस्तों अब बात करते हैं Bad bank. सबसे बड़ा जो अनाउंसमेंट आया वो आया बजट में 2021 में, वो था बैंक्स रिलेटेड। P-, P S Bs यानी पब्लिक सर्विसेज बैंक, जैसे S B I, Indian bank, Allahabad bank, P N B, E T C, इन सब बैंक्स की हालत खराब है, ऐसा Indian central banking authority, authority R B I ने कहा। इसी रिकमेंडेशन को आगे करते हुए फ्राइडे को इंडियन इकोनॉमिक सर्वे, जिसको पार्लियामेंट में टेबल किया गया था, वहां पे कहा गया है कि पीएसबीज के बैड लोन्स यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को एक साथ करके एक Bad bank बनाया जाएगा। इसके बाद में इस बैंक को मॉडल मलेशिया के दनात्रा बैंक का मॉडल की तरह होगा। इस काम के लिए इंडियन गवर्नमेंट एक एसेट्स मैनेजमेंट कंपनी और एक एसेट रिकंस्ट्रक्-, रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनाएगी। एआरसी के काम होगा। उसके बाद लोन्स को एंड एनपीएस को रिकवर किया जाएगा। इस डायरेक्शन में सरकार 20,000 करोड़ का खर्चा करेगी, यानी पीएसबीज बैंक की हेल्थ ठीक करने के लिए सरकार लगभग 20,000 करोड़ का खर्चा करेगी। क्या ये बेल आउट है? एक तरीके से ये बेल आउट ही है, यानी जिन बिजनेस वालों ने पैसा लिया था इन बैंक से, वो इन लोन्स को चुका नहीं पाए एंड लोन्स बैड लोन्स बन गए। अभी उस लोन्स को सरकार भरेगी अपने बेल आउट मनी, मनी यानी टैक्स पेयर के पैसे से। कुछ लोन्स को रिकंस्ट्रक्शन किया जाएगा, कुछ लोन्स को बिजनेस एसेट्स बेच के रिकवर किया जाएगा और बाकी जिनको कुछ नहीं हो सकता उनको राइट ऑफ कर दिया जाएगा। और जितना पैसा उसके बाद इन बैंक्स को चाहिए होगा उतना सरकार इन्फ्यूज करेगी। ये है पीएसबी का फ्यूचर प्लान। Bad banks बनाने का रीजन एक ही है, ताकि बैंक्स को कंधे से एनपीएस को हटाकर एक सेपरेट एंटिटी के हाथों में दे दिया जाए, so that banks credit improvement करने में ध्यान दे सकते हैं और loans recoveries and NPS management में उनका टाइम ना बर्बाद हो, ऐसा सरकार का कहना है। अगर यही रियलिटी हो पाता है तो देखने वाली बात होगी कि कैसे ये इम्प्लीमेंट किया जाए, या फिर Bad banks बनने के बाद पीएसबीज को एक और बार मर्जर के सामना करना पड़ेगा। ये सारी बातें क्लियर हो जाएगी आने वाले फाइनेंशियल ईयर में। लेकिन इस बार पीएसबीज के स्टॉक्स पर इफेक्ट होगा। एसबीआई, कैनरा बैंक, पीएनबी जैसे पीएसबीज जो लिस्टेड हैं उनको प्राइस फ्लक्चुएशन के कैसे होंगे ये देखने वाली बात हो सकती है। वैसे इस बजट अनाउंस के बाद में एक बात लगभग ये रही है कि सरकार पीएसबीज को लेके सीरियस है, इसलिए शायद इन कंपनीज के स्टॉक पे डिमांड बहुत ही बड़ा है। एसबीआई, पीएनबी जैसे शेयर डे ट्रेडिंग में जंप लगाए गए। Discoms पे फोकस। Discoms मतलब इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी जैसे Adani transmission, CESC, Siemens, Adani green energy, BHEL and KEC, इन सब के शेयर ने डे ट्रेडिंग में जंप रजिस्टर किया, क्योंकि इंडियन बजट 2021 में डिस्कम्पोज के ऊपर 3.05 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने का प्लान किया गया। इंडियन गवर्नमेंट का प्लान है कि डिस्कम्पोज का रिफॉर्म सरकार ने भी कहा था कि <clears throat> कंज्यूमर को पावर <clears throat> देना चाहती है अपना फेवरेट डिस्कॉम को चूज करने के लिए। <clears throat> ये एक बहुत बड़ा स्टेप होगा। इसके लिए पूरे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर <clears throat> और इलेक्ट्रिक ग्रिड इंप्रूवमेंट की जरूरत पड़ेगी। सरकार ने बजट में इंफ्रा ग्रोथ के लिए एक अच्छा खासा अलोकेशन रखा है, यानी ये पूरा प्रोसेस में जॉब जनरेशन के चांस दिख रहे हैं, जो इंडिया के अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए एक अच्छा न्यूज़ हो सकता है। और इसी वजह से इस न्यूज़ के इन्वेस्टर ने पॉजिटिविटी के साथ लिया और सारे डिस्कॉम के स्टॉक्स में अच्छा खासा जंप किया। लेकिन क्या इस पुश में मेन बेनिफिशरी कोई प्राइवेट प्लेयर होगा या फिर स्टेट गवर्नमेंट ऑन Discoms को भी रिफॉर्म के अंदर लाया जाएगा? क्या स्टेक ऑन डिस्कॉम को बेच दिया जाएगा प्राइवेट प्लेयर्स को? स्टेक डिस्कॉम जैसे केईसी के पास ऑलरेडी डेप्थ काफ़ी सारा है, क्या उनको चुकाने के लिए ऑनरशिप बदल दी जाएगी? Will this be a new format of disinvestment in the energy sector? ये बात भी आगे जाके ही देखने लायक होगी। फिलहाल मार्केट को पॉजिटिविटी ले रहा है और इससे मार्केट पॉजिटिव हुआ। Other announcement, 85,000 crore rupees for scheduled caste and other backward class 2020-21, तिरपन हजार सात सौ crore rupees for scheduled tribes, enhance allocation of 9,500 crore rupees for senior citizen and Divyangjan, 5 archaeology sites to be developed as iconic sites, rupees 2,500 crore rupees to be allocated for tourism promotion 2020 and 21, 3,150 crore rupees to be provided for culture ministry in 2021, parameters and incentive to be provided to stake who take measure for cleaning air in cities above 1 million population, 4,400 crore rupees allocation for this. India will host G20 presidency in 2200 crore rupees to be allocated for making preparation for the historic occasion where India will drive global economy agenda. Def- defense.
The defense budget was increased to rupees 3.37 lakh crore for 20 and 21 against last year 3.18 lakh crores. Rupees 1.113 lakh crore has been set aside out of total allocation for capital outlay to purchase new weapons, aircraft, warship and other military hardware. The revenue expenditure has been placed at rupees 2.09 lakh crore, which include expense on payment of salaries and maintenance of establishment. Income tax up to rupees 5 lakh no tax, 5 to 7.5 lakhs reduce 10 to 20%, 7.5 lakh to 10 lakh reduce 15 from 20%, 10 to 20.5 lakh reduce 20 to 30%, 12.5 to 15 lakh reduce 25 to 30%, 15 lakh 30% no change. Dividend distribution tax abolished. Around 70 of more than 100 income tax deduction and exemption has been removed to simplify tax system and lower tax rate. To boost startups tax burden on employees due to tax on employees stock option to be deferred by 5 years till they leave the company or when they sell, whichever is earliest. Option to be provided corporate societies to be taxed at 22% plus 10% surcharge at 4% cess with no exemption or deduction to also be exempt from minimum alternative tax. Under Vivad Se Vishwas scheme, taxpayer to pay only amount of dispute tax will be get complete waiver on interest and penalty if scheme is available by March 31, 2020. Aadhaar based verification of taxpayer being introduced, a system to be launched soon for instant online allot allotment of PAN on basis of Aadhaar without the need of filling any application form. Total allocation of Swachh Bharat is around rupees 12,300 crore for this year. Central government debt has come down 48.7% in March 19 from 52.2% in March 14. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये पूरा बजट का सिनेरियो आपके समझ में आ गया होगा। मैंने बजट आपको समझाने की पूरी कोशिश करी है। इस वीडियो को बार-बार देखिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपके पास वो नॉलेज रहेगी, वो फैक्ट रहेंगे जो हमारे बजट में इस साल दिए गए हैं। तो ये बजट आपके लिए फ़ायदेमंद रहा होगा दोस्तों। वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और RAHUL KAUSHIK R.K. को सब्सक्राइब कीजिएगा।